देश में भोचपूरी गाने से अशलीलता को हटाने को लेकर लगतार मुहिम चली और खासतोर पर जब ये मुहिम डी टीवी भारत पर चली तो कई लोक गायकों ने भी हिस्सा लिया कई ऐसे गायक भी हैं जिन्होंने बर चर कर इसमें हिस्सा लिया और भोचपूरी से अशलीलता को हटाने की मांग कर डाली सरकार से बिहार सरकार से भोचपूरी को आठवी अनुसूची में शामिल करने की मांग की हाला कि अब भी जादा कारवाई तो नहीं की गई है लेकिन कहीं न कहीं ये मुहीम रंग लाई डीटीवी भारत पे दर्शकों का भी प्यार मिला और ऐसे में कई ऐसे सुप्रसिद गायकों ने भी इस मुहीम का में हिस्सा लिया अब बाड़ी है कैसे लोक गायका की जो अक्सर अपने साफ सुत्रे गानों की वज़े से जानी जाती है हम बात कर रहे हैं लोक गायका मशहूर भोचपुरी गायका देवी की जिन्होंने सुपॉल में डीटीवी भारत के समवदाता राजेश चौजरी से खास बात चीत की इस दोरान डेवी ने कहा भी कि अच्छे चीजों की कदर ज्यादा होती है बुरे चीज ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाते हैं आपको बता दे कि लगातार कई महीनों तक जब यह मुहीम चली थी और खास्तार पर जब डीटीवी भारत ने यह मुहीम चलाई थी तब कई भोचपुरी के दिगज अभिनेता और गायक भी सामने आये थे और अपनी व्यथा को उन्होंने रखा था कि किस तरह से उन्हें भी परिशानियों का सामना करना परता है एक भोचपुरी होने का एक भोचपुरी भाशी होने का किस तरह से जो दर्द था उनका भी छलका था ये भी हमने आपको दिखाया था आपको बता दे कि लगातार भोजपूरी भाषा में अपशब्द अशलील गानों का प्रयोग करने की वज़से हैं भोजपूरी जो भाषा है उसे बदनाम करने की कोशिश की जारी और इस पर लोग गाय का देवी ने भी अपनी टिपणीत की अपनी प्रतिक्रिया जाहिर किय क्या कुछ कहा है देवी ने जरा आप भी सुने अकसर लोग भोजपूरी की गानों को एग्नोर करते हैं यह यू कहते हैं कि लोग भोजपूरी गाना पडिवार के साथ नहीं सुना आय सकता है तो हमारा साथ बात करने के लिए मौझूद है लोग गाई का देवी जी हम देवी जी से बात करेंगे सबसे पहले आपका बहुत-बहुत स्वागे था डेटी विए मैं जानना चाहेंगे कि वर्तमान समय जो भोजपूरी असलीलता फेल रही है इसको लेट क्या कुछ कहेंगे हैं देखिए मैं यही मानती हूं कि किसी भी अच्छी चीज का ही महत्व होता है और अच्छी चीजे जो हैं लोगों के दिल में अस्थान बनाते हैं असर करती हैं त तो मुझे इस बात की बेहत खुशी है कि मेरे अच्छे गीतों को लोगों ने पसंद किया और आज भी मैंने जब गाना स्टार्ट किया था 17 साल पहले और आज 17 साल बाद भी मेरे शोज लगातार चल रहे हैं लोग मुझे पहचान जाते हैं और उन लोगों मेरे पास आते ह है तो यह मेरे खुशी की बात है अब मैं जानना चाहिए कि सबसे पहला गाना पर कौन सा रहात है सबसे पहला गाना था पुर्वा बैयार जो कि काफी लोग प्रिय हुआ था तो मैं आपने दर्श को सुना भी देना चाहती हूं जरू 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 बहे के पुर्वा रामा बहा गई ले पाँचवा साजानवारे अब बहा गई ले सीताला बेयार मुर साजानवारे बहा गईले सीताला बेयार वरतमाल समय में यो देखा जा रहा है कि बहुत सारे लर्की लर्किया गाने की चहत्रे में आ रहा है। बिल्कुल भहिस्कार करना चाहिए और जो नएक अलाकार है उनको जो अच्य संगीत क्योंकि अच्छा संगीत जो है वह मैं अच्छी फीलिंग देता है अच्छा एहसास कराता है और मुझे लगता है कि संगीत बहुत ही सचछी सएठ चीज़ है और इक बाद्य संते लेडेक्स दोछ सब्सक्तों भारत मंजिश्क कि भारत एक सो क्रोर वैक्षिनוצन को पार किया है इंको लिए क्मझा जपूस आपके जिमको कोवीट से बचना चाहिए और वैक्सिंद डफिनेट्ली लेना चाहिए क्यूंकि वह बहुत ज़ाद ही जरूरी है तो बहुत धन्यवाद अपका थाईंक्यू, थाईंक्यू सो माच तो आपने सुना लोग गाय का देवी को तो इस ख़बर में फिलाल इतना ही डिट विभात के लिए राजेश चौधरी